नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। उम्मीद करता हूँ आप खुश होंगे, मस्त होंगे और इस बारिश सीजन का आनंद लेते होंगे। मौसम बदल गया है, ये फील ही नहीं हो पा रहा है कि बारिश चल रही है कि गर्मी चल रही है कि ठंडी चल रही है। सुबह के समय कोट, दोपहर के समय में टी शर्ट और रात में रेनकोट का सहारा इंसान जीने के लिए कर रहा है। तो चलो हम शुरू करते हैं आज की इस एपिसोड को, जिस Lobry de Bruyn van Ekenstein rearrangement reaction एक ऐसा रीअरेंजमेंट रिएक्शन होता है जो कि डी ग्लूकोज को मिक्सचर में कन्वर्ट करता है। वो मिक्सचर क्या होता है? डी मैनोज, डी ग्लूकोज और डी फ्रक्टोज। मतलब डी ग्लूकोज का रीअरेंज करके D mannose, D glucose, D fructose में जाना ही क्या कहलाता है? Lobry de Bruyn van Ekenstein rearrangement reaction. देखिए रिएक्शन कहना क्या चाह रहा है। Big alkaline solution D glucose undergo rearrangement to give a mixture of D mannose, D glucose and D fructose. This reaction is named as Lobry de Bruyn van Ekenstein rearrangement reaction. इस रिएक्शन में होता क्या है कि एल्कलाइन सोल्यूशन में जो आपका डी ग्लूकोज होता है, ये जो डी ग्लूकोज आपको दिख रहा है, ठीक है, ये डी ग्लूकोज आपको दिख रहा होगा, सिक्स कार्बन की चैन है, फोर एसिमेट्रिकल कार्बन जिसको हम कह सकते हैं यहां पर कायरल कार्बन, ये कन्वर्ट किसमें हो रहा है? मिक्सचर्स में, डी ग्लूकोज, डी मैनोज और डी फ्रक्टोज में। इसी को कहते हैं ये रिएक्शन। ये रिएक्शंस प्रोसीड किसके थ्रू होता है? एक्चुअली जो ये रिएक्शंस होता है जिसमें ये डी ग्लूकोज और डी मैनोज एक ही तरीके से, एक ही रिएक्शन के तरीके से बन जाते हैं, लेकिन डी फ्रक्टोज के स्टेप जो होते हैं थोड़े बड़े होते हैं। एक्चुअली ये रिएक्शन प्रोसीड होता है through the enolate anion. Enolate anion के थ्रू ये रिएक्शन प्रोसीड होता है और उसके साथ साथ क्या होता है, इसका जो मैकेनिज्म होता है वह मैकेनिज्म फॉलोइंग स्टेप में कंप्लीट होता है, कई स्टेपों में कंप्लीट होता है। तो सबसे जो फर्स्ट स्टेप होता है उस फर्स्ट स्टेप में इनोलेट का फॉर्मेशन होता है। तो सबसे पहला कार्बन आपका एल्डिहाइडिक कार्बन होता है और ये दूसरा आपका होता है इसके रिस्पेक्ट में, कार्बन के रिस्पेक्ट में हम दूसरे कार्बन को अल्फा कार्बन कर सकते हैं। यहां पे देखिए थोड़ा सा मैं डी ग्लूकोज शॉर्ट कर रहा हूं, आ, दो तीन पांच हो गया और ये, जिससे कि मैकेनिज्म बनाना थोड़ा सा आसान हो जाए। ये डी ग्लूकोज है। अब ये कार्बन के रिस्पेक्ट में ये वाला कार्बन अल्फा कार्बन होता है। जब ये बेसिक सोल्यूशन में जाता है तो बेस आप जानते होंगे हाइड्रोक्साइड आयन होता है, हाइड्रोक्साइड बेस होता है और अल्फा कार्बन पाया जाना हाइड्रोजन मोर एसिडिक होता है और chemistry का सबसे फास्ट रिएक्शन होता है एसिड बेस रिएक्शन। अब क्या होगा, यहाँ एसिड बेस रिएक्शन होगा और ये जो कार्बन होगा अल्फा कार्बन किसमें चला जाएगा, अल्फा कार्बन बन जाएगा निगेटिव चार्ज, क्योंकि H प्लस को एक लेकर चला जाएगा और यहाँ पे क्या बन जाएगा, निगेटिव चार्ज, जिसको हम कह सकते हैं। अब यही जो निगेटिव चार्ज वाला आपका आयन बन रहा है, इसी आयन को एक नाम दिया जाता है, वो नाम क्या होता है, इनोलेट। क्या होता है, इनोलेट एनायन। इनोलेट एनायन मतलब इन भी हो आल भी हो, इन भी हो और आल भी हो। अभी आप इसका रेजोनेंस कराएंगे, lone pair to pi, pi to lone pair, तो डबल बॉन्ड हो जाएगा, इन हो जाएगा, नहीं बताओ, इन भी हो जाएगा और आल। तो ऐसा कार्बन जिसके साथ इन भी हो और आल भी हो उसी बोलते इनोलेट आयन। देखो अगर इसका हम रेजोनेंस कराएंगे क्या होगा, lone pair to pi, pi to lone pair. अब देखिए जो सेकंड स्टेप होता है, स्टेप नंबर जब सेकंड में हम लोग आएंगे तो सेकंड में होता है प्रोटोनेशन। क्या होता है, प्रोटोनेशन, स्टेप सेकंड। तो स्टेप सेकंड में प्रोटोनेशन होगा। जब ये प्रोटोनेशन की बात आएगी सबसे पहले यहां से देखो, हम इसको स्टेप सेकंड यहीं से दिखा देते हैं, स्टेप सेकंड क्या कहना चाह रहा है। तो ये तो हो गया फर्स्ट स्टेप, स्टेप फर्स्ट हम कह दे रहे हैं। अब सेकंड स्टेप में जब प्रोटोनेशन होगा, थोड़ी सी बात को आपको समझनी पड़ेगी कि प्रोटोनेशन जब ये करेगा तो जो कार्बन आपको दिख रहा है, ये कार्बन, ये कार्बन क्योंकि ये लोन पेयर किसमें जाएगा, कॉन्जुगेशन में कितने सिग्मा दिख रहे हैं, वन टू थ्री, और थ्री सिग्मा वाला जो कार्बन होता है वो क्या होता है, sp2 होता है। अब sp2 जब होगा तो मे बी आप सबको पता है कि अगर इसको sp2 हम पूरा दिखाना चाहें, इसी को देखो हम यहां पर ही दिखा देते हैं, यहां से बढ़िया हम यहां पर इसको दिखा देते हैं, थोड़ा सा अलग दिखा। जब ये sp2 में होगा थोड़ा सा प्लेनर अपने को दिखाएगा, और प्लेनर दिखाने का मतलब कुछ इस प्रकार हो जाएगा। ये वाला ग्रुप ऐसे दिखा दे रहा हूं और इसको ऐसे दिखा दे रहा हूं, लो ये एच हो गया, ठीक है। अब ये क्या करेगा, इस प्लेनरिटी की वजह से देखो जी, अब देखो प्लेनरिटी की वजह से ये कार्बन क्या है, ट्राइगोनल प्लेनर है। अब प्लेनरिटी होने की वजह से इसके पास दोनों चांसेस होते हैं, ये प्रोटोनेशन फ्रंट से भी कर सकता है, कहां से कर सकता है, फ्रंट से भी कर सकता है, और प्रोटोनेशन कहां से कर सकता है, बैक से भी कर सकता है। कहां से कर सकता है, बैक से भी कर सकता है। अगर हाइड्रोजन फ्रंट से आएगा तो हाइड्रोक्सिल कहां जाएगा? अगर ये राइट से आएगा तो हाइड्रोक्सिल कहां जाएगा? लेफ्ट में जाएगा। अगर ये बैक से आएगा यस, ओ एस कहां रहेगा? राइट में रहेगा। अब देखो यही जो होता है, इसी से क्या होता है, ये तो ग्रुप फिक्स है, ये ग्रुप तो फिक्स है, अब यही से डिसीजन होगा। अगर हाइड्रोजन कहां से आ रहा है, अगर बताओ हाइड्रोजन कहां से, ये किधर से आ रहा है? फ्रंट से आ रहा है। ये किधर से आ रहा है? बैक से, क्योंकि प्लेन में दोनों तरफ चांस हो जाते हैं, इस साइड से भी और इस साइड से। मान लो कोई प्लेन है तो दोनों साइड से अटैक कर सकता है ना, आगे से भी और पीछे से भी। तो हाइड्रोजन दोनों साइड से अटैक कर सकता है, किस कार्बन पर? सी टू कार्बन पर। मतलब सी टू कार्बन पर जो सी टू प्लेनर कार्बो एनायन है, सॉरी ये कार्बो एनायन है, सी टू कार्बो एनायन जो आपका है, इसमें हाइड्रोजन जो हो रहा है अटैक कर रहा है बैक एंड फ्रंट। जब ये फ्रंट से अटैक करेगा तो ओ एच कहां जाएगा? लेफ्ट में जाएगा। और जब ओ एच लेफ्ट में जाएगा तो मैं भी जैसे सबको बताया सी टू कार्बन का जब ओ एच कहां पर गया, लेफ्ट में गया, और इस कहां जाएगा? राइट में आ जाएगा। तो मे बी ये ग्लूकोज जो आपका था वो ग्लूकोज किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? डी मैनोज में। किसमें हो जाएगा? डी मैनोज। एक तो ये हो गया डी मैनोज की बात बन रही है, डी मैनोज की बात बन रही है। लेकिन अगर चलो मान लो कि हाइड्रोजन बैक से अटैक किया, जब बैक से जाएगा, ये पाथ फर्स्ट है, ये पाथ फर्स्ट है, ये पाथ क्या है? सेकेंड। दोनों चांसेस हैं। अब ये पाथ सेकेंड से आप देखेंगे तो कहां जा रहा है? बैक से जा रहा है। और जब बैक से जाएगा तो ओएच कहां रहेगा? राइट रहेगा। और जब ओएच राइट रहता है तो मे भी आपको सबको पता है कि जब कार्बन का सेकेंड कार्बन का ओएच राइट में होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, उस मोनोसैकेराइड को क्या नाम देते हैं? ग्लूकोज से ग्लूकोज रह गया, ग्लूकोज से क्या रह गया? ग्लूकोज रह गया। इसका नाम हो गया डी ग्लूकोज। मतलब डी ग्लूकोज, डी ग्लूकोज से डी मैनोज और डी ग्लूकोज दोनों तरीके से बन गए। ये किस तरीके से बन रहा बताओ? ये पाथ, ये पाथ फर्स्ट का प्रोडक्ट है और ये पाथ किसका है? ये पाथ सेकंड का प्रोडक्ट हो गया। यहां पर डी मैनोज और डी ग्लूकोज के बनने के तरीके क्या थे? दोनों एक ही थे। अब हम आते हैं सेकंड थर्ड स्टेप में। जब थर्ड स्टेप में आएंगे तो यही जो आपका इनोलेट एनायन बना हुआ है, इनोलेट एनायन जो बना हुआ है, अब स्टेप थर्ड में, स्टेप थर्ड में जो आपका इनोलेट एनायन होगा वह रिजोनेंस स्टेबलाइज होगा। क्या होगा? Resonance stabilize, resonance stabilize, resonance stabilize enolate ion, enolate anion. अब इनोलेट एनायन को रिजोनेंस स्टेबलाइज कर दीजिए। जब रिजोनेंस स्टेबलाइज होगा तो बताओ ये सेकेंड कार्बन था ना, अल्फा कार्बन निगेटिव था, अब इसको हम क्या करते हैं, रिजोनेंस स्टेबलाइज करते हैं।
तो रिजोनेंस स्टेबलाइज में भी सबको करना आता होगा। रूल क्या कहता है कॉन्जुगेशन का, lone pair to pi, pi to lone pair. लो भाई रिजोनेंस स्टेबलाइज कर दिया गया। रिजोनेंस स्टेबलाइज करने सी वन कार्बन पर ओ पर क्या आ गया, माइनस आ गया। ये क्या है, एच है, ये डबल बॉन्ड हो गया सी, ये क्या हो गया, ओ एच। अब ये ग्रुप क्या है, फिक्स, ये तो तीनों फिक्स है। अब क्या होगा, इसका क्या करते हैं, प्रोटोनेशन। अब क्या करते हैं, प्रोटोनेशन। अब प्रोटोनेशन कर देते हैं, क्या कर देते हैं, प्रोटोनेशन। जैसे ही प्रोटोनेशन करेंगे तो ऑक्सीजन के साथ क्या आ जाएगा, हाइड्रोजन आ जाएगा। और हाइड्रोजन जब आएगा फर्स्ट कार्बन पर भी आल हो जाएगा और सेकेंड पर भी क्या है, आल हो गया। कितने आल हो गए, दो आल हो गए, और जिसकी वजह से इसका जो नाम होगा वो बदल जाएगा। नाम क्या हो जाएगा, बदल, क्योंकि ये ग्रुप तो फिक्स है, ये नाम बदल। अब इसका जो नाम होता है वो हो जाता है इन डाई आल। इन डाई आल मतलब ये दोनों कार्बन, ये भी इन वाला कार्बन, ये भी इन वाला कार्बन, दोनों के साथ आल लगा हुआ है, इसलिए इसका हो गया नाम इन डाई आल। मतलब जो थर्ड स्टेप होता है वो रिजोनेंस स्टेबलाइज होता है इनोलेट आयन, और डीप्रोटोनेट होता है, आ, प्रोटोनेशन होता है, और प्रोटोनेशन होने से क्या बनाता है, इन डायल। मतलब कुल मिलाकर इस स्टेप में फॉर्मेशन किसका होता है, that is formation of, that is formation of, formation of in, enediol, enediol का फॉर्मेशन हो जाता है। अब चलते हैं स्टेप नंबर फोर में। जब स्टेप नंबर फोर में आएँगे, अब देखो स्टेप नंबर फोर, स्टेप जब नंबर फोर में आएँगे तो स्टेप नंबर फोर में जो आपका इन डाइयाल है, इन डाइयाल डीप्रोटोनेट करेगा। अब किस कार्बन से करेगा, deprotonate at C two carbon का हाइड्रोक्सिल ग्रुप करेगा। मतलब अगर हम नंबरिंग करें क्या होगा, वन होगा, ये क्या होगा, टू होगा। तो जो डीप्रोटोनेट करेगा वो कौन करेगा, सी टू कार्बन। कौन करेगा, सी टू कार्बन। ये फोर स्टेप की मैं बात कर रहा हूं। सी टू कार्बन डीप्रोटोनेट करेगा कहां से बताओ, हाइड्रोक्सिल से। मतलब हाइड्रोक्सिल जो ग्रुप का हाइड्रोजन होगा वह डीप्रोटोनेट हो जाएगा। अब जैसे डीप्रोटोनेट होगा तो मे बी आप ये सभी लोग समझ सकते हैं, यहां से हाइड्रोजन निकलेगा। जब, जब हाइड्रोजन यहां से निकलेगा तो ये क्या बन जाएगा, माइनस, ये होगा प्लस, और एक न्यू इनोलेट एनायन बन जाएगा। अब ये न्यू इनोलेट एनायन बन गया, सी वन पर तो ओ एच है ही, ये भी एच है, और यहाँ पे डबल बॉन्ड सी है, ओ पे क्या बन गया, माइनस, ये आपका C H O H thrice, अब ये क्या आपका C H two O H. अब ये न्यू, अभी क्या हो गया बताओ, डी प्रोटोनेशन मतलब एच प्लस बाहर गया। अब इसको हम कहते हैं, ये भी क्या है आपका इनोलेट आयन है। अब लास्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, इसी न्यू इनोलेट एनायन को क्या करेंगे, रेजोनेंस स्टेबलाइज करेंगे। क्या करेंगे, रेजोनेंस स्टेबलाइज करेंगे। जब रेजोनेंस स्टेबलाइज करेंगे तो कौन सा स्टेप आएगा, step number five. Step number five में क्या करेंगे, रेजोनेंस स्टेबलाइज। क्या करेंगे, रेजोनेंस Stabilize, stabilize and, and protonation, protonation, ये दो काम करेंगे और हमें क्या मिल जाएगा, क्योंकि डी, ग्लूकोज डी मैनोज मिल चुका है, हमें फ्रक्टोज चाहिए। अब यही लास्ट में हमारा प्रोडक्ट फ्रक्टोज मिल जाएगा। देखो क्या होता है, देखो क्या करेंगे इसको, ये आपका OH है तो सबको पता है। अब रिजोनेंस स्टेबलाइज करना है, O पे क्या है माइनस, ये क्या है आपका C H O H thrice है, क्या है थ्राइस है, ये क्या है C H two O H. अब क्या करेंगे, इसका रिजोनेंस स्टेबलाइज करेंगे, तो रिजोनेंस क्या होगा, lone pair to pi and pi to lone pair. तो जो सी वन कार्बन होगा उस सी वन कार्बन पर एनायन बन जाएगा, क्या बन जाएगा, एनायन बन जाएगा। और जो सी टू कार्बन होगा वो कीटोन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, कीटोन हो जाएगा। तो ये कीटोन हो गया सी टू कार्बन। अब हमको क्या मिलने वाला, अब इसका हम क्या कर देंगे, प्रोटोनेशन। तो सी वन कार्बन पर प्रोटोनेशन हो जाएगा और जैसे सी वन कार्बन पर प्रोटोनेशन होगा ये माइनस ये जुड़ जाएगा और ये आपका बन गया क्या बताओ, ये बन जाएगा कितना, एक हाइड्रोजन था, कितने हाइड्रोजन हो जाएंगे, दो हो जाएंगे। और यही जब दो हाइड्रोजन होंगे तो दो हाइड्रोजन होने का मतलब सी वन के साथ हो गया एक ओ एच और दो हो गए क्या हाइड्रोजन। अब ये हो गया आपका कीटोन और बन गया जो आपको प्रोडक्ट चाहिए था वो प्रोडक्ट क्या होगा, thrice C H two O H. थोड़ा सा ये मैकेनिज्म बड़ा है और आपका बन गया डी फ्रक्टोज। क्या बन गया, डी फ्रक्टोज। तो बताओ पहले स्टेप में क्या हुआ, पहले स्टेप में क्या हुआ, डी प्रोटोनेशन हुआ, सॉरी डी प्रोटोनेशन क्या हुआ, मतलब एसिड बेस रिएक्शन हुआ कार्बन के रिस्पेक्ट में अल्फा कार्बन पर। फिर क्या हुआ, प्रोटोनेशन हुआ सी टू, क्योंकि एस पी टू प्लेनर था, बैक साइड से भी अटैक करा और आ, फ्रंट साइड से भी किया, जिससे मैनोज, डी मैनोज और डी ग्लूकोज बना। लेकिन जो हमारा थर्ड बना फ्रक्टोज बनने के लिए सबसे पहले में क्या बनाना पड़ा, इनडाइल बनाना पड़ा, और इनडाइल करने के बाद फिर इनोलेट बनाना पड़ा, फिर क्या करना पड़ा बताओ, रिजोनेंस स्टेबलाइज करना पड़ा, फिर प्रोटोनेशन करना पड़ा, और लास्ट में हमें ये प्रोडक्ट मिल गया जिसका नाम था डी फ्रक्टोज। तो ये मैकेनिज्म थोड़ी सी आपकी क्या है, बड़ी मैकेनिज्म है, और ये एग्जाम में क्वेश्चन आपको 20 सेक्शन मिलेगा, डायरेक्टली एक ही क्वेश्चन होगा जिसको आपको मैकेनिज्म के साथ इंडिकेट करना पड़ता है। जब भी रिएक्शन आएगा मैकेनिज्म के साथ आपको इंडिकेट करना पड़ेगा। तो उम्मीद करता हूं ये भी, ये वीडियो लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग शेयर करें, जिससे कि हम नए नए वीडियो आपके साथ शेयर करते रहें, आपका भी सिलेबस कंप्लीट होता रहे, एग्जाम की आपकी तैयारी कंप्लीट होती रहे। हम बस यही कोशिश करेंगे आप एग्जाम के लिए काफ़ी अच्छी तरीके से अपने को प्रिपेयर करें, अच्छे तरीके से एग्जाम को दें, अच्छा नंबर पाएं, और अच्छा नंबर जब आपको मिलेगा तब आप हमको कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें, सर आपने जो पढ़ाया था वही टॉपिक एग्जाम में आया था। ठीक है, thank you.